नमस्कार। भारत की संस्कृति काफी पुरानी है और इसी संस्कृति ने काफी मामलों में देश और दुनिया का मार्गदर्शन भी किया है। पर जैसे जैसे समय में बदलाव हो रहा है, वैसे वैसे संस्कृति को आउटडेटेड मानकर इसकी जगह पर दूसरा ऑप्शन लिया जाता रहा है, जैसे खाना पीना, सोना जागना, शादी ब्याह और रीति रिवाज। इन सभी पर अगर आप देखें तो एक जबरदस्त बदलाव का चलन लोगों के बीच में है। हाथ से खाने की जगह कांटा को थमा दिया, योगा की जगह जिम, बातों की जगह फोन, ये कुछ ऐसे बदलाव हैं जिसे गेम चेंजिंग के नाम पर लाया गया। पर क्या सही मायने में बदलाव हो रहा है या बदलाव की आड़ में वही चीजें घुमा फिराकर लोगों के सामने लाई जा रही हैं? क्योंकि नए दौर में देखें तो इन्हीं गेम चेंजिंग कॉन्सेप्ट्स ने खुद को वापस बदलकर पुरानी आदतों को ही नए तरीके से अपनाने पर जोर देना शुरू कर दिया है। The more things change, the more they remain the same. इसी बदलाव की राह पर हमने देखा कि पूरी दुनिया की आधे से ज्यादा आबादी ने डेटिंग ऐप का इस्तेमाल शुरू कर दिया और इस बदलाव में tinder जैसे ऐप ने लोगों के बीच में एक नया विकल्प सामने रखा। ये विकल्प था अपने जीवन साथी को खुद चूज करना। यानी यहाँ भी इस बात को तवज्जो दी गई कि एक साथी के चुनाव में परिवार या दोस्तों की दखलंदाजी के बिना अपनी एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल करना चाहिए। इस बदलाव को tinder ने फ्रीडम ऑफ चॉइस का नाम देकर बिजनेस का मॉडल डिजाइन किया। काफी लोगों ने इस ऐप को गेम चेंजर मानकर काफी सराहा भी, लेकिन धीरे धीरे इस रूमानी आजादी का एक गढ़ टूटता हुआ नजर आ रहा है। tinder का हाल ही में मैचमेकिंग फीचर आया है, जिसने दोस्तों और परिवार वालों को किसी मैच का सुझाव देने और उसकी जांच करने की सुविधा दी है। अब यूजर के मन में हैरानी के साथ साथ एक सवाल आता है कि आखिर इस उलटफेर का क्या कारण है। चलिए आपको बता देती हूँ कि tinder ने एक सर्वे किया जिसमें उसे पता चला कि जो भी इस ऐप का इस्तेमाल कर रहा है वो खुलकर अपना फैसला लेने में थोड़ा पीछे हटता है। tinder पर 75% सिंगल्स ने कहा कि वो लोग महीने में कई बार दोस्तों के साथ अपनी डेटिंग लाइफ के बारे में बात करते हैं। सिर्फ 37% ने ही राइट स्वाइप किया है या किसी दोस्त के लिए डेट चुनी है और 28% ने अपने दोस्तों से उनके लिए राइट स्वाइप करवाया है। इसके अलावा 41% से भी ज्यादा लोग वो हैं जो सिर्फ प्रोफाइल को देखते हैं और इसके अलावा कोई और काम ही नहीं करते। अब ये डाटा अपनी कहानी खुद बताता है। लोग अपने पार्टनर से जुड़े हुए जो फैसले हैं वो किसी ऐप से करने में हिचकिचाते हैं और अपने खास लोगों को इसमें इन्वॉल्व करते हैं। हालांकि कुछ लोगों ने ऐसा करने के पीछे तर्क दिया है कि किसी रिश्ते में सफल ना होने का जो सामाजिक कलंक है वो आज भी बहुत मजबूत है, खासकर महिलाओं के लिए। इसीलिए किसी भी गलती का बोझ दूसरों पर डालना उनके लिए ज्यादा आसान होता है। अब ये गलती का बोझ दूसरों पर डालना है या समझदारी से सबकी सहमति से सही चुनाव करना है, इस पर पूरी बात हमारे पारंपरिक तरीके को मात देने की जो कल्पना की गई थी उस पर खरी नहीं उतरती है।
tinder की नई रणनीति ऐप ये उनकी घटती लोकप्रियता का जवाब है। पिछले साल इसी ग्रुप शेयर की कीमतों में 50% से ज्यादा की गिरावट आई थी। इसके अलावा निष्ठा की जो सदियों से पुरानी मांग है वो हमेशा ऐसे प्लेटफॉर्म से पूरी नहीं की जा सकती और अब धीरे धीरे ये बात tinder को समझ में आ गई है। इस पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। नमस्कार।